क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi इस कदर आत्ममुग्ध हो गए हैं कि अब वो अपनी तुलना भगवान श्री कृष्ण से कर रहे हैं? क्या प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सुप्रीम कोर्ट में भ्रष्टाचार के मामले में भगवान श्री कृष्ण का नाम लिया? यह सवाल क्यों किया जा रहा है मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। एक समारोह में प्रधानमंत्री शामिल होते हैं और वहाँ मैं आपको बतलाता हूँ क्या बयान देते हैं। वो बयान मैं पढ़ के भी सुनाऊँगा और प्रधानमंत्री का बयान भी सुनाऊँगा। प्रधानमंत्री ने क्या कहा वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। अगर आज सुदामा श्री कृष्ण को चावल देते और वीडियो सामने आता तो सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल हो जाती और फैसला आता कि भगवान कृष्ण को भ्रष्टाचार में कुछ दिया गया और वे भ्रष्टाचार कर रहे थे। कुछ देर के लिए कल्पना कीजिए दोस्तों, अगर इसी शब्दावली का इस्तेमाल प्रधानमंत्री Narendra Modi के अलावा किसी विपक्ष के नेता ने कहा होता, किसी विपक्ष के नेता ने भगवान श्री कृष्ण के नाम का इस्तेमाल मजाक या व्यंग में ही सही भ्रष्टाचार के संदर्भ में किया होता, तब क्या होता? आपने कल्पना की होती? तब क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि गोदी मीडिया में किस तरह से चर्चा हो रही होती? वैसे गोदी मीडिया में क्या चर्चा हो रही है यह भी मैं आपको बतलाऊँगा, मगर सबसे पहले दोस्तों मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री ने कहा क्या। और प्रधानमंत्री के इस बयान से ज्यादा मुझे जो आपत्तिजनक उनका बयान लगा है वो बयान जो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। प्रधानमंत्री ने कहा, चौधरी साहब यानी ChaudharyCharanSingh ने प्रधानमंत्री की कुर्सी को त्याग दिया मगर अपने उसूलों से समझौता नहीं किया, उनको राजनीतिक सौदेबाजी से नफरत थी। इसकी हम चर्चा करेंगे, मगर सबसे पहले सुनिए प्रधानमंत्री ने कहा क्या।
कि हर किसी के पास कुछ न कुछ देने को होता है, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं सिर्फ भावना व्यक्त कर सकता हूँ। प्रमोद जी अच्छा हुआ कुछ दिया नहीं, वरना जमाना ऐसा बदल गया है कि अगर आज के युग में सुदामा श्री कृष्ण को एक पोटली में चावल देते, वीडियो निकल आती, सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल हो जाती और जजमेंट आता कि भगवान कृष्ण को भ्रष्टाचार में कुछ दिया गया और भगवान कृष्ण भ्रष्टाचार कर रहे थे। इस व्यक्त में हम जुगर रहे और इतना अच्छा है कि आपने भावना प्रकट की और कुछ दिया नहीं।
इससे दो तीन चीजें सामने उभर कर आती हैं दोस्तों। सबसे पहले, मैं तो कुछ नहीं दे सकता, ऐसा मत कहिए प्रधानमंत्री। अभी अभी सुप्रीम कोर्ट ने सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर अपना फैसला सुनाया और उन गुप्त चुनावी चंदे को सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया है, खत्म कर दिया है, यह कहते हुए कि कई धन्ना सेठ सरकार को पैसा देते हैं और उसके एवज में सरकार उन्हें फायदा पहुँचा सकती है।
आप जो ये कह रहे हो ना कि मैं क्या दे सकता हूँ, आपकी ये बात से गौतम अडानी साहब तो बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं रखेंगे। मुझे आपको यह बतलाने की कतई ज़रूरत नहीं है कि कई औद्योगिक समझौतों में गौतम अडानी साहब को किस तरह से तरजीह दी गई है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ गैर वाजिब तरीके से या इलीगली तरजीह दी गई है, इसलिए यह मत कहिए कि आप क्या दे सकते हैं। फिर आपने अंत में दो बातें कही। आपने Congress के पूर्व अवसरवादी नेता प्रमोद कृष्णन का ज़िक्र करते हुए कहा कि अच्छा है कि आपने मुझे कुछ नहीं दिया, और उसी संदर्भ में आपने सुदामा और श्री कृष्ण का नाम ले दिया। तो क्या आप आचार्य प्रमोद कृष्णन को सुदामा और खुद को भगवान कृष्ण बता रहे हैं? क्या आप भी कहीं ना कहीं उस बहाव में आ गए हैं जिसमें आपका पूरा प्रचार तंत्र आज की तारीख में आपके दर्जे को श्री राम और श्री कृष्ण से भी ऊँचा देखता है? मैं नहीं भूला हूँ, आपके एक सोशल मीडिया हैंडल ने बाकायदा एक तस्वीर पोस्ट की थी जिसमें रामलला की तस्वीर आपसे छोटी थी, आपसे कम दिखाई गई थी और आपका दर्जा ऊँचा दिखाया गया था। कई बार भगवान राम को भाजपा याद करती है, मगर राम का ज़िक्र तक नहीं होता उस तस्वीर में, सिर्फ़ और सिर्फ़ आप दिखाई देते हैं। तो कहीं आप भी उस भावना में तो नहीं बह गए मोदी जी? बताइए। और फिर आप यह कहते हैं कि अगर पोटली देते हुए किसी ने वो वीडियो ले लिया होता और अगर वो मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने गया होता तो उन पर भ्रष्टाचार का मामला चल जाता। प्रधानमंत्री, आपको यह बात समझनी पड़ेगी, ये जो आपने बात कही है ना, ये कहने की आज़ादी सिर्फ़ आपको है। मीडिया आपको कटघरे में नहीं रखेगा। मीडिया, अगर यही बात RahulGandhi ने कही होती, यानी कि RahulGandhi अपने किसी फ़ैन से मिले होते और उन्होंने यह बयान दिया होता, तो आप कल्पना कीजिए RahulGandhi को धर्म विरोधी, हिंदू विरोधी, कृष्ण विरोधी न जाने किन किन शब्दों से नवाजा जाता। और सबसे बड़ी बात, श्री कृष्ण और भ्रष्टाचार एक ही पंक्ति में उसका नाम लेना। वाकई प्रधानमंत्री जी, आपको दैवीय शक्तियाँ हासिल हैं, तभी आप ये सब कह देते हैं और आपको कटघरे में नहीं रखा जाता। आप जानते हैं प्रधानमंत्री ने जो बात कही उससे भी ज़्यादा मुझे जो अजीबोगरीब बात लगी और खबरों के लिहाज से ज़्यादा इंपॉर्टेंट, वो उनका यह बयान है। ChaudharyCharanSingh के बारे में प्रधानमंत्री ने क्या कहा, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। प्रधानमंत्री कहते हैं, चौधरी साहब ने प्रधानमंत्री की कुर्सी को त्याग दिया मगर अपने उसूलों से समझौता नहीं किया, उनको राजनीतिक सौदेबाजी से नफरत थी। प्रधानमंत्री, मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, इत्तेफाकन जिन ChaudharyCharanSingh का आप ज़िक्र कर रहे हैं उन्हीं के पोते आपकी पार्टी में शामिल हो गए। क्यों? क्योंकि दो या तीन सीटों पर अखिलेश यादव से समझौता नहीं हुआ, यानी कि उन्होंने अपनी विचारधारा के साथ ही समझौता कर लिया। याद कीजिए, जब किसान खून से लथपथ 2021 में मैदान में था, तब यही जयंत चौधरी ने उस पर कहा था कि इस तस्वीर को देखकर मेरा खून खौल जाता है। और आज जो सरकार या जिस सरकार की पुलिस खून से लथपथ उस किसान के लिए जिम्मेदार है, उसी की गोद में आकर बैठ गए। और आप राजनीतिक सौदेबाजी की बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री। आप भूल गए कि उन्हीं ChaudharyCharanSingh के जो पोते हैं जयंत चौधरी आज आपकी गोद में हैं। क्यों? क्योंकि वो सत्ता से दूर नहीं रह पा रहे। आप राजनीतिक सौदेबाजी की बात करते हैं, आप भूल गए ज्योतिरादित्य सिंधिया को, मुख्यमंत्री नहीं बनाई, एक बनी बनाई सरकार को गिरा दिया, राज्यसभा चले गए, मंत्री बन गए, खुश। आप भूल गए हेमंत बिस्व शर्मा को, इन पर तो आपने भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे, फिर क्या हुआ? आपकी पार्टी में आए, आज की तारीख में मुख्यमंत्री हैं। ढेरों मिसालें। अशोक चव्हाण, अशोक चव्हाण पर आपने आदर्श हाउसिंग घोटाले में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। आपने यह तक कहा था कि भाई इन्होंने सैनिकों का अपमान किया था। आज वो अशोक चव्हाण राज्यसभा जा रहे हैं आपकी मदद से, आपकी कृपा से। आप राजनीतिक सौदेबाजी की बात कर रहे हैं। कुछ और नाम गिनाऊं? क्या हिम्मत है आप में सुनने की? आइए, मिलिंद देवड़ा। मिलिंद देवड़ा, इन्हें भाव नहीं मिल रहा था। एक बार और अगर Congress से टिकट मिल भी जाती, वैसे नहीं मिलनी थी क्योंकि अरविंद सावंत को मिलने वाली है साउथ मुंबई से, तब भी नहीं जीतते। वो मिलिंद देवड़ा एकनाथ शिंदे कैंप में आ गए। आरपीएन सिंह, जितिन प्रसादा, ये सब वंशवाद के परिणाम थे जिनकी आप खुलकर आलोचना किया करते थे। अजीत पवार, छगन भुजबल, नारायण राणे, इनमें से कुछ को आप ही की पुलिस ने जेल में भेजा था, आज वो आपके पाले में है। बाबा सिद्दीक Congress के नेता, उन पर एजेंसीज उनकी जांच कर रही थी, क्या हुआ? अब वो अजीत पवार के खेमे में शामिल हो गए हैं। माफ कीजिएगा प्रधानमंत्री, आपके मुंह से राजनीतिक सौदेबाजी शब्द शोभा नहीं देता।
अब राजनीतिक अवसरवाद पर प्रधानमंत्री Narendra Modi को कटघरे में रखने के बजाय देखिए किस तरह का कार्यक्रम कर रही है। तस्वीर में कौन कौन है? एकनाथ शिंदे, जयंत चौधरी, अजीत पवार, नीतीश कुमार। इनमें से कुछ पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे प्रधानमंत्री ने। और प्रोग्राम क्या कर रही है? हर एक फ्रेंड जरूरी होता है, यानी कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जो भी करें वो गलत कैसे हो सकता है?
आज मैंने आपको प्रधानमंत्री के सिर्फ दो बयान सुनाए दोस्तों, मगर मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि इसकी सुगबुगाहट, इसकी चर्चा आप कहीं सुन रहे हैं? जहां प्रधानमंत्री ने खुद को श्री कृष्ण बता दिया, उनका नाम भ्रष्टाचार से जोड़ दिया, सुप्रीम कोर्ट का जिक्र कर दिया, यानी कि सुप्रीम कोर्ट श्री कृष्ण भ्रष्टाचार एक ही पंक्ति में कोई कहने की हिम्मत कह रहा है और उसे कटघरे में नहीं रखा जा रहा है। और प्रधानमंत्री यह भी कहते हैं कि भाई मैं तो किसी को कुछ नहीं दे सकता।
प्रधानमंत्री, जो आपके साथ हैं उन्हें क्या फायदा है हम सब जानते हैं, और जो आपकी आलोचना करते हैं वो चार चार साल से जेल में हैं, उन पर आतंकवाद की धाराएं लगा दी जाती हैं। तो यह है आपका शौर्य, यह आपका वर्चस्व, यह है आपकी ताकत। अपने आप को कम करके मत आंकिए प्रधानमंत्री। मीडिया क्या कर रहा है मैं आपको बताता हूं दोस्तों। RahulGandhi का एक बयान आया है, कहां पर? अमेठी में। RahulGandhi ने कहा कि ये लोग ऐश्वर्या राय को नचाएंगे। संदर्भ क्या है मैं आपको बताता हूं। RahulGandhi बार-बार कह रहे हैं कि जो RamMandir की प्राण प्रतिष्ठा हुई, वहां मंच पर आपने किसी गरीब, किसी पिछड़े जाति के व्यक्ति को नहीं देखा। आप किन लोगों को देख रहे थे? बॉलीवुड की पूरी जमात वहां पहुंची हुई थी, अमिताभ बच्चन थे, ऐश्वर्या राय थे, और उसी बातचीत में बहकर RahulGandhi ने कह दिया कि वो लोग ऐश्वर्या राय को नचाएंगे। इस मुद्दे पर मेरी क्या राय है दोस्तों मैं आपको बाद में बताऊंगा, मगर देखिए अंबानी का न्यूज चैनल यह बता रहा है कि देखिए किस तरह से महिलाओं का अपमान किया गया है। इन लोगों को शर्म नहीं आती ये सब बकवास करते हुए? बिल्कुल भी शर्म नहीं आती। जब हमारी महिला पहलवानों को घसीटा जा रहा था, दिल्ली पुलिस की चार्जशीट में है, छह गवाहियां हैं महिला पहलवानों की कि BrijbhushanSingh उनकी सांस चेक करने के बहाने उनके स्तनों को, उनके वक्ष स्थलों को छू रहा था। इनको महिला का अपमान तब नहीं दिखाई देता? यह सवाल होना चाहिए था। बिल्किस बानो के गुनाहगारों को किसने रिहा किया? जिन लोगों ने उसके परिवार को मौत के घाट उतार दिया, उसकी मासूम बच्ची को उसके सामने मार डाला, उसे किसने रिहा किया बताइए? किसकी कृपा से उनके गुनाहगार रिहा हुए थे? भाजपा की कृपा से हुए थे। और मैं नहीं भूला उनमें से एक आरोपी शैलेश भट्ट, वो एक ऐसे मंच पर दिखाई दिया था जहां पर भाजपा का एक सांसद और एक विधायक था। तब इन लोगों को महिला का अपमान नहीं दिखाई दिया था। RahulGandhi ने क्या कहा उस पर मैं अपनी राय दूंगा, इंतजार कीजिए। मगर मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, क्या ऐसे न्यूज चैनल्स को महिला अपमान के बारे में बात करने का अधिकार है? इतने बड़े बड़े मुद्दे हो गए। लंबी चौड़ी फहरिस्त है कुलदीप सिंह सेंगर, लंबी चौड़ी फहरिस्त है। राम रहीम, बलात्कारी राम रहीम को कौन परोल पर रिहा कर रहा है? तब इन वाहियात गुल्लुओं और कालुओं का खून खौलता है। अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, RahulGandhi के बयान में क्या दिक्कत है। RahulGandhi जो जिक्र कर रहे हैं कि भाई ऐश्वर्या राय को ये लोग नचा देते, सबसे पहली बात, ऐश्वर्या राय जब स्क्रीन पर नाचती हैं, बहुत खूबसूरत दिखती हैं, बहुत एलिगेंट दिखती हैं। उन्हें अभिनय करता हुआ देख हम सब खुश होते हैं, वो हमारा मनोरंजन करती हैं। ईमानदारी से वो ये सब कर कर अपनी रोजी रोटी कमा रही हैं। इसीलिए RahulGandhi को मेरी नसीहत, मुद्दे पर बने रहिए, इधर उधर मत भटकिए। आप नेता विपक्ष हैं, आप मॉरल पुलिस नहीं हैं कि ऐश्वर्या राय के बारे में इस तरह के अनर्गल बयान दें। उन्हें नाचने दीजिए। क्या आप इस तरह के बयानात रणवीर सिंह पर देते, रणबीर कपूर पर देते, विकी कौशल पर देते? क्योंकि ये लोग भी पहुंचे हुए थे, ये भी जमकर नाचते हैं। क्या आप ऐसा बयान उन पर देते? मगर भीड़ थी, ऐश्वर्या की नाचने की बात कहनी थी, आपने बात कह दी। मैं एक बात स्पष्ट कर दूं, राहुल जी, मिस्टर RahulGandhi, आपने कभी भी महिलाओं का अपमान नहीं किया है, उस रिकॉर्ड को बरकरार रखिए, भावनाओं में मत बहिए और सबसे बड़ी बात, ऐसे बयानों से बचिए। मगर हां, जो गोदी मीडिया कुलदीप सिंह सेंगर के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता, राम रहीम के खिलाफ आवाज नहीं उठा सकता, BrijbhushanSingh को कटघरे में नहीं रख सकता, उसे कोई अधिकार नहीं है महिला सम्मान की बात करने का। इस मुद्दे को अगर न्यूज 18 उठा रहा है तो उसका मकसद साफ है, वो सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के लिए फील्डिंग कर रहे हैं, उनके लिए वोट उगाही कर रहे हैं। दैट इज ऑल. कोई महिला सम्मान नहीं, कोई महिला अस्मिता नहीं। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।